आज मैं आपको बताने वाला हूं कि सही ढंग से आप मोबाइल के अंदर गूगल मैप को कैसे इस्तेमाल करेंगे। तो इस वीडियो में मैं जो आपको बताऊंगा वो मैं आपको पहले ब्रीफ कर देता हूं कि मैं बताऊंगा पहला एक चीज़ ये कि आपको एक जगह से दूसरे जगह नेविगेशन के थ्रू कैसे जाया जाता है गूगल मैप के थ्रू। दूसरी चीज़ मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आप एक जगह पे हैं और वहां से आप सर्च करना चाहते हैं कि फास्ट फूड रेस्टोरेंट कहाँ है या कोई एटीएम कहाँ पे है, या अगर आप चाहते हैं कि हॉस्पिटल को सर्च करना कि वो आपसे कितना दूरी पे है, तो आप इसके लिए कैसे सर्च करेंगे, तो ये दूसरा बताऊंगा। और तीसरा बताऊंगा कि आपको जहां पे भी हैं आप अपने दोस्त के साथ लोकेशन कैसे शेयर करेंगे। बहुत सारे लोगों को ये मालूम होगा, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं कुछ ऐसी चीज़ बताऊंगा जो कि आप नहीं देखे होंगे गूगल मैप में और उस चीज़ को जानकारी आपको नहीं होगी, इसलिए पूरी वीडियो को ध्यान से देखिए। चलिए मैं आपको स्टार्ट करता हूं और बताता हूं कि गूगल मैप को एक्चुअली आपको यूज़ कैसे करना है सही ढंग से अपने मोबाइल के ऊपर। तो देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ जाइएगा और यहाँ जाने के बाद आपको गूगल मैप का ये जो ऑप्शन दिख रहा है ये आपके फ़ोन के अंदर मिल जाएगा गूगल मैप का। अगर नहीं होगा आपके फ़ोन के अंदर तो आप इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो आप इस तरह से खोलेंगे इसको गूगल मैप को और ये खुल जाएगा इस तरह से। देखिए इस तरह से आपको दिखाई देगा गूगल मैप के। तो अब आपको इसमें करना क्या होता है, देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिए दो बटन होते हैं। सबसे पहले आपको खोलने के बाद ये चीज़ होते हैं। तो सबसे पहले ये जो ऊपर वाला बटन है आपको इसको टैप करना है। इसको टैप करने से ये होगा कि जहाँ पे आपका लोकेशन है वो नीडल कंपास जो होती है वो लोकेशन को फिक्स कर देती है कि आप यहाँ पे आ गए। देखिए ये लोकेशन फिक्स कर दिया। और जैसे ही ये ब्लू वाली डॉट को अगर आप यहाँ पे टैप करते हैं तो इससे क्या होता है कि जैसे ही ये ब्लू वाला, तो अब यहाँ पे आपसे लोकेशन मांग रहा है कि आपको कहाँ से कहाँ तक जाना है, ठीक है। तो इसमें आपको अपना लोकेशन डाल सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे जहाँ जाना है योर डेस्टिनेशन लोकेशन, तो आप यहाँ पे डेस्टिनेशन लोकेशन को डालेंगे। जैसे कि मैं मान लिया कि इस तरह से सेलेक्ट कर लिया कोई एक लोकेशन को, तो देखिए अब यहाँ पे पूरा मैप बन के आ गया कि हम यहाँ पे हैं और हमें जाना है यहाँ पे, ठीक है। ये जो रेड वाली डॉट दिखाई दे रही है ये आपका डेस्टिनेशन हो गया और आप कहाँ पे हैं, यहाँ पे हैं। आप इसको जूम भी कर सकते हैं इस तरह से, और आप जब जूम करेंगे तो आपको दिखाई देगा पूरी तरह से यहाँ पे मैप किस तरह से जाना है आपको। और यहाँ पे अगर बीच में कहीं पे भी प्रॉब्लम होगा, जैसे कि ट्रैफिक जाम वगैरह होगा, तो यहाँ पे दिखाएगा कि ये रेड करके दिखाएगा। अब आप किस चीज़ से जाना चाहते हैं, बाइक से जाना चाहते हैं तो इतना समय लगेगा। अगर आप पैदल जाना चाहते हैं तो यहाँ पे तीन घंटा कुछ मिनट है।
अगर आप अपने कार से जाना चाहते हैं तो 35 मिनट है। तो इस तरह से आपको डिफरेंस डिफरेंस मोड दिए गए हैं, तरीके दिए गए हैं कि आप किस तरह से यहाँ पे जाना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट का ऑप्शन है, अगर आप इसको स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे जैसे ही आप स्टार्ट के ऊपर टैप करेंगे अब ये यहाँ से नेविगेशन स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ से पूरा देखिए जिस तरह से बता रहा है कि यहाँ से आपको कैसे मोड़ना है और किस तरह से आपको जाना है।
Head southwest toward 20 Feet Road Gully number 2.
और यहाँ से आप इससे पूरी वॉइस के थ्रू आपको टाइम टू टाइम बताते रहेगा कि किस तरह से आपको किधर टर्न होना है और कितना समय लगेगा, ये सारी चीज़ें बताता है। तो ये तो हो गया कि आप एक जगह से दूसरे जगह अगर जाना चाहते हैं तो इस तरह से आपको जाना होगा, ठीक है। अब आता है कि अगर आप एक जगह पे कहीं पे जैसे कि मैंने बताया खड़े हैं और वहाँ से अगर आपको कुछ सर्च करना है, कुछ जानना है, तो उसके लिए आपको कैसे क्या करना होता है। तो जैसे कि आप जहाँ पे भी हैं वहाँ से अगर एटीएम को तलाश करना चाहते हैं कि मेरे नज़दीक में एटीएम कौन है, हॉस्पिटल कौन है, तो आपको उसको कैसे करना है। तो अब आपको क्या करना होगा, आप जहाँ पे भी होंगे आप गूगल मैप को खोलेंगे और गूगल मैप को खोलने के बाद यहाँ पे बस लिखना होगा आपको एटीएम नियर मी। जैसे ही आप एटीएम नियर मी टाइप करेंगे तो यहाँ पे आपको एटीएम का पूरा लिस्ट दिखाएगा कि कितने सारे एटीएम दिखाई दे रहे हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे कितने सारे एटीएम का लिस्ट दिखा रहा है। ये जितने भी डॉट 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 चीज़ें हैं वो सारी एटीएम है। आपके पास इतने सारे एटीएम हैं। यहाँ आप नीचे में भी स्क्रॉल करके देख सकते हैं कि एसबीआई का एटीएम कितना दूर है और डायरेक्शन अगर इससे पूछेंगे कि कैसे जाना है तो ये डायरेक्शन भी बताएगा आपको कि इस तरह से जाना है। देखिए यहाँ डॉटेड डॉटेड बना दिया। अगर आप पैदल जाना चाहते हैं तो बोल रहा है कि तीन मिनट लगेगा। उसके शॉर्टकट रास्ता आपको बताएगा कि आपको इस तरह से जाना है। तो आप इस तरह से कोई भी चीज़ को अगर अपने नज़दीक खोजना चाहते हैं एटीएम हॉस्पिटल, तो आप इस तरह से बड़े ही आसानी से इसमें गूगल मैप से खोज सकते हैं। अब तीसरा जो मैं आपको बताया था कि बहुत कम ही होगा, जो कि आप यहाँ पे स्टार्ट पे फिर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ना तो फिर देखिए यहाँ पे आपको टाइम टू टाइम बताते रहेगा।
Head southwest toward 20 Feet Road Gully number 2.
देखिए इस तरह से आपको स्टार्ट पे करना होता है तो आपको नेविगेट करते रहेगा और बताते रहेगा। लेकिन अब आपको मैंने जैसे कि बताया कि आप बहुत कम ही चीज़ ऐसे देखे होंगे, तो चलिए मैं उसको बताता हूँ कि किस तरह से आपको उन सारी चीज़ों को जानना है। तो आप जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए लोकेशन के ऊपर हैं, आपका लोकेशन यहाँ पे है और यहाँ पे देखिए आप ये थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे मिलता है एक तो सैटेलाइट व्यू। देखिए ये सैटेलाइट व्यू आपने नहीं देखा होगा, देखिए इसको जूम कीजिएगा तो पूरा आपके घर का फोटो टाइप का ये दिखाएगा किस तरह से देखिए दिखा रहा है। इस तरह से आपको ये एकदम बिल्कुल सैटेलाइट व्यू देख सकते हैं किसी भी तरह का। ये जितना जूम होना होगा दिखेगा और आपको दिखा रहा है कि आप यहाँ पे हैं और इसको जूम करके सैटेलाइट व्यू में देख सकते हैं। दूसरा चीज़ इसमें बहुत इंपॉर्टेंट अभी अपडेट किया गया है जो कि स्ट्रीट व्यू है। ये बहुत कमाल का चीज़ है, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि स्ट्रीट व्यू में कैसे दिखता है चीज़ें। अब जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि इसमें कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ है, तो देखिए यहाँ पे जो आपको थ्री डॉट्स वाली लाइन है ना, ये ये आपको ध्यान देना है कि आपको स्ट्रीट व्यू के ऊपर जाना है। स्ट्रीट व्यू के ऊपर एक बार टैप देखिए मैंने कर रखा है, स्ट्रीट व्यू पे टैप करके और इसको थोड़ा ध्यान से देखिए, मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाने वाला हूँ। ये जो डॉट डॉट सर्किल दिख रही है ना आपको, यहाँ पे देखिए मैं टैप करता हूँ तो देखिए क्या होता है। यानी कि मैंने सर्च किया है कि राष्ट्रपति भवन जाना है, तो ये दिखा रहा है कि डॉट डॉट में आपको रास्ते में ये सारी चीज़ें पड़ेंगी। आप किसी भी डॉट के ऊपर क्लिक करोगे ना, देखो आपको इस तरह की दिखाई देंगी। ये डॉट है, देखिए यहाँ पे इस तरह से, तो कोई भी डॉट के ऊपर आप क्लिक करेंगे यहाँ पे तो ये दिखाई देगा कि रास्ते में आपको इस तरह से दिखाई देने वाले हैं। तो ये आपको पूरी तरह से ये बताता है कि भाई स्ट्रीट व्यू नया अपडेट है और इसमें पूरी तरह से आपको एकदम उस स्ट्रीट में जिस भी रास्ते में आप जा रहे हो उस रास्ते में आपको क्या-क्या चीज़ें दिखाई देने वाली हैं, ये सारे डॉट से आपको पता चलेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देखिए कितने सारे डॉटेड डॉटेड आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप जितना भी डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ कितना डॉटेड है, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान से आप देखेंगे, जैसे कहीं पे भी डॉट पे क्लिक करेंगे ना तो नया फोटो आपको एक दिखाई देगा। देखिए ये ये दिखा रहा है कि रास्ते में आपको इस तरह से दिखाई देगा, इस तरह से रास्ते पड़ेंगे, इस तरह का स्ट्रीट होगा, गली होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये डॉटेड के ऊपर स्ट्रीट व्यू में ही शो करता है, ठीक है। आप कहीं से कहीं जाने के लिए आप जहां पे भी जा रहे हैं, देखिए इस तरह से दिखा रहा है कि इस तरह से स्ट्रीट व्यू में आपको दिखाई देगा। तो स्ट्रीट व्यू नया अपडेट है और इसमें पूरी रास्ते में जो कुछ भी पड़ने वाली चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें दिखाई देंगी। और आपको क्लिक कहाँ पे करना है, ये जो डॉट डॉट दिख रहा है ना, ये इसी के ऊपर आपको ऐसे क्लिक करना होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप स्ट्रीट व्यू का बहुत ही अच्छे से शानदार से आपको पता चलेगा कि हाँ हम जहाँ जा रहे हैं उस रास्ते में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो इस तरह से बड़ा करके भी देख सकते हैं इसको या छोटा करके भी देख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको पूरी तरह से स्ट्रीट व्यू दिखा रहा है। अब जैसे कि देखिए यहाँ पे हमको जाना है और उसी का ये स्ट्रीट व्यू दिखा रहा है आपको। यहाँ पे देखिए साइड में बहुत सारे डॉटेड हैं, यहाँ पे देखिए देखिए ये डॉट है। तो इस तरह से आपको पूरे रास्ते में इस इस तरह से चीज़ें दिखाई देंगी। तो ये स्ट्रीट व्यू भी काफ़ी कमाल का है। और ये स्ट्रीट व्यू में कैसे जाना है आपको, जैसे कि मैंने बताया, यहाँ पे थ्री डॉट्स की जो लाइन है ना, यहाँ पे आपको ऐसे करेंगे तो ये थ्री डॉट्स की लाइन आ जाएगी और इसी थ्री डॉट्स के लाइन के ऊपर और यहाँ पे स्ट्रीट व्यू का ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ पे आप क्लिक करके स्ट्रीट व्यू में देख सकते हैं।
दूसरा चीज़ है कि आपको सैटेलाइट वाला तो मैंने बता ही दिया। अब कोविड जोन को भी इसने अलग कर दिया है। जो कोविड जोन होगा, अगर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए ये बताएगा कि कौन कौन सा एरिया में जो है कोविड वाला प्रॉब्लम हुआ था, वो भी सारी चीज़ें बताएगा। अब चलिए हम आपको वो चीज़ बताते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर आप एक जगह पे हैं और वहाँ से अपने दोस्त के लोकेशन शेयर करना चाहते हैं, जहाँ कहीं पे भी हैं वहाँ से, तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इसके ऊपर क्लिक करना होगा, यानी कि आपका जहाँ पे भी होंगे वहाँ लोकेशन फिक्स हो जाएगा। मैंने जैसे स्टार्टिंग में ही बताया, तो ये यहाँ पे लोकेशन आपका फिक्स कर दिया। उसके बाद से आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है अपने आइकन के ऊपर, आपका जो भी अकाउंट होगा उसके आइकन के ऊपर जाइएगा और यहाँ पे शेयरिंग लोकेशन के ऊपर क्लिक कीजिएगा और यहाँ शेयरिंग लोकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जैसे मैं एक आदमी के साथ लोकेशन शेयर कर रहा हूँ, यहाँ न्यू किसी के साथ शेयर करना है तो इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपके लिस्ट आ जाएंगे कि किसके साथ आप शेयर करना चाहते हैं, नाम से देख करके आप जिसके साथ भी शेयर करना चाहते हैं जो आपके साथ गूगल में है उसके साथ आप लोकेशन शेयर कर सकते हैं। अब यहाँ पे टाइमिंग भी दिया गया है कि कितने देर के लिए, एक घंटा के लिए करना चाहते हैं या उससे ज़्यादा के लिए करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ टाइम सेलेक्ट कर लीजिएगा।